स्टूडेंट्स आई होब आप सब ठीक होंगे जल्दी से अपनी उर्दू की नोटबुक निकालिए सफा नंबर नौ खोलिए पिछली वीडियो में हमने सीखा था कि हुर्फते कैसे बनाते हैं, हुर्फते क्या होता है और उससे क्या क्या चीजे शुरू होती है जैसा कि आप जानते हैं, हुर्फते क्या होता है और कैसे बनता है दाइं से बाएं कश्टी बनाएं इसके उपर एक दो नक्ते लगाएं और ये बन जाता है हुर्फते ते से ताला ते से ताला ते से ताला हम फिर से लिखेंगे ते दाएं से बाएं कश्टी बनाएं उसके उपर एक दो नुक्ते लगाएं और ये बन गया हुर्फ ते फिर से दाएं से बाएं कश्टी बनाएं उसके उपर एक दो नुक्ते लगाएं और ये बन गया हुर्फ ते ते से ताला फिर से डाएं से बाएं कश्टी बनाएं उसके उपर एक दो नुक्ते लगाएं और ये बन गया हुर्फ ते फिर से डाएं से बाएं कश्टी बनाएं उसके उपर एक दो नुक्ते लगाएं और ये बन गया हुर्फ ते फिर से लिखेंगे दाएं सिबाएं कष्टी बनाएं उसके उपर एक दो नुक्ते लगाएं और ये बन गया हुर्फ ते ते से ताला फिर से दाएं सिबाएं कष्टी बनाएं उसके उपर एक दो नुक्ते लगाएं दाइं से बाइं कश्टी बनाएं उसके उपर एक दो नुक्ते लगाएं दाइं से बाइं कश्टी बनाएं उसके उपर एक दो नुक्ते लगाएं दाइं से बाइं कश्टी बनाएं उसके उपर एक दो नुक्ते लगाएं ये बन गया हमारा हुर्फ ते ते से क्या शुरू होता है ते से शुरू होता है ताला, अब हमने ते पे पैंसिल फेड़ ली है, अब हम तस्वीर में रंग भड़ेंगे, यानि अब हम ताले में रंग भड़ेंगे रंग बढ़ना शुरू करें अब हम इसमें रंग भरेंगे रंग आप कोशिश करिएगा कि साफ सुत्रा भरें और रंग बाहर ना निकले तस्वीर के तेसे ताला तेसे ताला तो ताला तेसे ताला तो ताला तेसे ताला तो ताला तेसे ताला तो ताला ते से और भी बहुत सारी चीज़े शुरू होती है जैसे कि तर्भूस, तिथली, तख्ती, ताज आप भी बताईए कि ते से क्या क्या शुरू होता है सोचिए सोचिए हमने ताले में रंग भर लिया है हम एक बार फिर से सीखेंगे कि ते कैसे लिखते है दाएं से बाएं कश्टी बनाएं उसके उपर एक दो नुक्ते लगाएं फिर से दाएं से बाएं कश्टी बनाएं उसके उपर एक दो नुक्ते लगाएं दाएं से बाएं कश्टी बनाएं उसके उपर एक दो नुक्ते लगाएं उमीद करती हूँ कि आपको ते समझ आ गया होगा ते कैसे लिखता है ते से क्या शुरू होता है आप लोगों को सफा नंबर 9 घर पे करना है जब तक नेक्स वीडियो में आपको दूसरा काम बताया जाएगा थांक यू